फर्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, जब भारत का विभाजन हुआ था, ठीक है, डिवाइडेशन हुआ था, उस समय पूछा जा रहा है कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, जो आपकी indian national congress है, उसके अध्यक्ष कौन थे, ये पूछा जा रहा है। ठीक है, चले तो हमारी क्लास क्वेश्चन का आंसर करेगी। और भाई क्लास कहाँ कहाँ कहाँ, चलो जल्दी से जिसने भी जिसने भी सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से बहुत प्यारा सा एक लाइक करेंगे और शेयर करते जाएंगे, है ना। जिसने भी लाइक नहीं किया भाई बहुत जल्दी लाइक कर दो, है ना, इतनी कंजूसी मत किया करो। चलो सेशन को लाइक करते जाओ। हाँ देखो, कहने का इंतजार करते हो कि मैम कहें तब करें, कहते ही लाइक शुरू हो गए, है ना। चलो तो हमारी क्लास कह रही है यहाँ पे सी, तो एकदम सही है, जेबी कृपलानी। और भाई जो बच्चे राजेंद्र प्रसाद या नेहरू कर रहे हैं वो सुधार लें अपना आंसर, ठीक है। क्या होगा, जेबी कृपलानी। इस क्वेश्चन पे हमने पहले भी, मतलब इस क्वेश्चन पे नहीं, मतलब जेबी कृपलानी के बारे में हमने पहले भी चर्चा की है कि स्वतंत्रता के समय क्या थे, भारत के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, ठीक है, जेबी कृपलानी। जो राजेंद्र प्रसाद कर रहे हैं, भाई राजेंद्र प्रसाद जी, इनके बारे में हम पढ़ते हैं, ये कब थे, ये 1912 है ना, 1912 में हम पढ़ते हैं गाइस बांकीपुर अधिवेशन, बांकीपुर अधिवेशन है ना, हम पढ़ते हैं ना, इन्होंने तब अध्यक्षता की थी। चले जे एल नेहरू के बारे में देखें, जवाहरलाल नेहरू, इनका हम पढ़ते हैं, इन्होंने लाहौर अधिवेशन है ना, लाहौर अधिवेशन, लाहौर अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्षता की थी कब, उन्नीस सौ उनतीस में, है ना। ये चीज़ हम लोग पढ़ते हैं, यहीं पे इन्होंने पूर्ण स्वराज, है ना, पूर्ण स्वराज, पूर्ण स्वराज की घोषणा भी इसी अधिवेशन में हुई थी, लाहौर अधिवेशन में, ये चीज़ हम पढ़ते हैं। चले तो यहाँ पे वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में देखिए सभी जानते हैं, इनका एक अधिवेशन था। सबसे पहले देखें कौन सा, कराची अधिवेशन, कराची अधिवेशन है ना, कब हुआ था गाइस, तो ये 1931 में हुआ था कराची अधिवेशन। और सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको क्या है, भारतीय रियासतों का या भारतीय राज्यों का एकीकरणकर्ता कहा जाता है, है ना। मतलब कहा जाता है, अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि भारतीय रियासत या भारतीय राज्यों का एकीकरण किसने किया, तो पटेल ने ही किया था, याद रखेंगे। और भाई इन्हीं की जो मूर्ति है, सबसे ऊंची मूर्ति कौन सी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की, गुजरात के केवड़िया में, है ना। ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। अब हम थोड़ा सा कांग्रेस के बारे में देख ले रहे हैं, जब कांग्रेस की चर्चा चल ही गई है तो, है ना। चलिए तो गाइस कांग्रेस की कांग्रेस की स्थापना होती है my dear, ये होती है 1885 में, ठीक है। कांग्रेस की स्थापना कब होती है, 1885 में होती है, अठारह सौ पिचासी में, है ना। किसके समय में होती है, उस समय जो गवर्नर जनरल था वो कौन था गाइस, तो कौन था, डफरिन, लॉर्ड डफरिन। मैं मैंने आपको याद भी कराया था ट्रिक से, यही सोचें, क्योंकि इसने कांग्रेस की निंदा की थी कि कांग्रेस एक सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक लोगों का नेतृत्व करने वाली संस्था है ना। तो मैंने कहा था ऐसा तो कोई डफर ही कह सकता है, तो ऐसे याद रखेंगे भाई जो डफरिन था, है ना, उसी के समय में कांग्रेस की स्थापना हुई थी, है ना। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। कांग्रेस के अगर पूछ लिया जाए गाइस, कांग्रेस के महासचिव, ठीक है, महासचिव कौन थे? तो ये कौन थे? ए ओ ह्यूम। कौन थे? ए ओ ह्यूम, है ना, ए ओ ह्यूम थे। महासचिव बोल दिया जाए या कह दिया जाए कि किसकी अनुशंसा पर या किसके द्वारा कांग्रेस की स्थापना हुई, तो किसके? ए ओ ह्यूम के द्वारा होती है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अच्छा चलो एक क्वेश्चन अब आपको भी देते हैं, पहले कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जल्दी से बताओ। वेरी गुड, यहाँ पे जाट कह रहे हैं मैम 28 दिसंबर 1885 को लॉर्ड डफरिन के समय अध्यक्ष थे बनर्जी, है ना, व्योमेश चंद्र बनर्जी। वेरी गुड, हमारे क्वेश्चन का पहले ही आंसर आ गया, कौन थे? डब्ल्यू सी, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी क्या थे? कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, प्रथम अध्यक्ष, ठीक है। प्रथम अध्यक्ष पूछ लिया जाए या स्थापना के समय अध्यक्ष पूछ लिया जाए तो कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे। अध्यक्षता कहाँ होती है गाइस? तो बम्बई। कहाँ होती है? बम्बई में होती है। बम्बई में एक जगह है ग्वालिया टैंक, है ना, तो वहीं पे होती है। न, अ, कौन सा था? नहीं, गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय, है ना, बम्बई में है गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय, वहां पे क्या है, इसकी स्थापना होती है, है ना, ये सब।